देखिए हर खबर यहीं पर। सब्सक्राइब कीजिए TV9 Bharatvarsh.
Sharada Prasad ji हमारे साथ जुड़े हुए हैं, सिविल एविएशन इस डिपार्टमेंट को बहुत अच्छे से समझते हैं। सर, इस रनवे के संदर्भ में पहले भी जानकारी मांगी गई थी डीजी डीजीसीए की तरफ से, यह समझा जा रहा था कि ये रिस्की रनवे है, लेकिन उसके बावजूद जो किया जाना चाहिए था चीजों को प्रीएम्प्ट करने के लिए, क्या वो किया नहीं जा सका, या बारिश इसके लिए जिम्मेदार है, मौसम इसके लिए जिम्मेदार है?
देखिए, हादसा बहुत ही भयावह था और इसमें जो जाने गई हैं उसके लिए मेरी तरफ से श्रद्धांजलि। अब बात ऐसा है कि एक्सीडेंट होने के बाद में सभी लोग थोड़ा बहुत बुद्धिमान हो जाते हैं, लेकिन फ़ायदा तब होगा जब इस प्रकार के जो आगे एक्सीडेंट हुए थे उस पर जो रिपोर्ट्स आई हैं उससे हमने क्या कुछ सीख ली है क्या। इस पर्टिकुलर Airport के बारे में कहूँ तो ये जैसा कि आपने खुद देखा और कहा है, ये पहाड़ी को काट करके बनाया गया है, तो उतनी ही जगह काटी गई जितनी की आवश्यक थी।
हम्म
और जब हम रनवे के एंड में पहुंच जाते हैं उसके बाद उतना Space नहीं है कि अगर स्किड कर करके और थोड़ा आगे जा रहा है तो वो फिर रुका रहेगा, फिर वो घाटी में गिरेगा ही। और इस प्रकार के तीन रनवे हैं हमारे देश में, तीन Airport हैं। एक ये हो गया, एक मैंगलोर हो गया, एक लेंगपुई Airport है, एजल Airport जिसको हम जानते हैं। तो ये खतरनाक एयरपोर्ट्स की श्रेणी में आया जाएगा। तो ये तो मेन चीज़ है जिसमें ये बड़ा क्लियर है कि जब पानी बरस रहा हो तो लैंडिंग के समय प्रॉब्लम आएगी। और ये पहली बार नहीं है, इस Airport पर पहली बार नहीं है, मैंगलोर Airport पर पहली बार नहीं है, और लेंगपुई Airport जो थर्ड Airport जिसका मैंने नाम लिया उस पर भी पहली बार नहीं है। आगे भी इस प्रकार की स्किडिंग हुई है। स्किडिंग होना कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन स्किडिंग होने के बाद में इस प्रकार हादसा होना वो कठिन बात है। आपने सही कहा कि डीजीसीए ने कुछ ही समय पहले एक उनको नोटिस इशू किया था कि आपके रनवे की चिपिंग हो रही है और जगह-जगह पानी इकट्ठा होता है और जो ढलान है वो इस प्रकार का नहीं है, जगह-जगह पूल्स बन रहे हैं पानी के, उचित नहीं है। लेकिन मैं ये कहूँगा ठीक है, वो उस समय डीजीसीए ने नोटिस इशू किया, लेकिन जो एयर ट्रैफिक कंट्रोल है उसका और ग्राउंड स्टाफ का जिम्मा है कि रनवे पर कहीं भी अगर पानी इकट्ठा होता रहे और उससे अगर हमको दिक्कत हो रही है तो रनवे को आप क्लोज कर सकते हैं।
जी जी हम्म
आप कह सकते हैं कि आप इस रनवे को नहीं इस्तेमाल करेंगे, आप कहीं और जाइए, और कहीं और जाने के डेफिनेट रूल्स बनाए हुए हैं, अल्टरनेट एयरपोर्ट्स बनाए हुए हैं, अल्टरनेट से ऊपर जाएंगे।
रनवे को क्लोज किया जा सकता था और जब जब पायलट्स भी ये भांप रहे थे कि जोखिम है तो शायद ये और बेहतर होता।
जी
हालांकि दीपक साठे और कैप्टन अखिलेश के बारे में कहा जा रहा है कि उन्होंने अपने अपनी बुद्धिमत्ता का बेहतरीन इस्तेमाल किया, लेकिन अगर शायद यहां लैंडिंग से ही वो मना कर देते और कहीं ऑल्टरनेटिव लैंडिंग होती तो वो बेहतर होता।
जी।
लेकिन अब ये एनालाइज किया जा सकता है हादसा हो सकने के बाद। वही शारदा जी कह रहे हैं कि जब एक बार हादसा हो जाता है, घटना घट जाती है, उसके बाद विवेचना और विश्लेषण बहुत आसान हो जाता है।
जी जी, इसीलिए मैंने शुरू उसी से किया।
उसके पहले इन चीजों को भापना, प्रीएम्प्ट करना ही समझदारी होती है, लेकिन कई बार उसमें चूक हो जाती है।
न्यूज टॉप नाइन रोज सुबह सात बजे और शाम सात बजे सिर्फ TV9 Bharatvarsh पर।